एलो दोस्तों मैं हूँ विरल शर्मा स्वागत है मेरी इस यूटूब चैनल पर आशा करता हूँ आप सवगी लोग स्वस्थ दोंगे आज हम करेंगे चैप्टर नमबर वन नमबर एक्सरसाइज नमबर 1.5 आशा करता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई दूसरा वीडियो देखने की जरूत नहीं पड़ेगी तो लेट स्टार्ट अब देख रहे हैं आप कोश्चन नमबर 4 rewrite using commas according to the Indian system of numeration इसमें rewrite मतलब हमें दुबारा लिखना है commas लगा के according to the Indian system of numeration इतना आपको समझाता है और ये तो बहुत इसी कोश्चन आप अपने आपसे भी कर सकते हो अब आप 4 का A देखो 4 का कोश्चन नमबर A के है 4 6 1 6 4 6 1 6 3 0 3 0 0 2 5 उके इसमें क्यों करना है using Indian system of numeration using Indian system of numeration में करना है तो once tens, hundreds, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, करो, ten करो अब इसमें Indian system दे रहा है और international system में क्यों होता है कि हमें once tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, million, ten million, hundred million ऐसे होता है ठीक है इतना समझ में हो गया अब बी का देखो क्या है बी पे क्या है 372722103 है ना तो अपने यहां पर कॉपी कर लेते हैं आप भी कॉपी किजिए मेरे साथ 372722103 ओके तो once tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, करो, ten करो, easy समझ में आ गया अगर नहीं सुना जो है तो comment box में डालके base देना question number five question number five देखो क्या है rewrite using commas according to the international system of numeration इसके एपे क्या है देखो अब इसमें हमने पहले में क्या करिया था Indian system of में कॉमा लगा की किया था अब हम करेंगे international system में तो international system में क्या है five, nine, six, four, five, nine, six, four, eight, five, one, nine, two अब इसमें हमें क्या करने है international system तो one stands hundred thousand ten thousand hundred thousand million ten million hundred million that's all अब question अब बी पे आता है अब बी आ रहा है बी पे क्या है देखो one three eight two one three eight two seven seven one zero four ओके अब देखो one stands hundred thousand ten thousand hundred thousand million ten million hundred million simple अब आता है हमारा question number six ओके question number six देखो write the number name of the following numbers using the Indian system of numeration अब इसमें क्या करना है हमें दोस्तों जो हमारा यह जो हमारी यह आपको number दे रखे इसको हमें Indian system में number name लिखना है number name को आप तो पता ही होगा कैसे कैसे लिखते हैं इसमें इन्डियन system में अमें इसका number लिखना है तो क्या करेंगे हम copy number note करो 79304506 उगे, इसको कैके हैं इसे लगा दिया इसको इंडियन सिस्टम में आप में कमेंड मोक्स में डाल के बताओ कैसे लिकेंगे 1, 10, 100, 1, 10,000, 10,000, 10,000 करोड तो क्या होगा ये सेवन करोड ननिट्री लैक अब यहाँ पे सेवन करोड निट्री लैक 4000 4000 4506 506 ओके यह हो गया इतना समझ में आ गया अब देखो B पे क्या है B पे है हमारा 100 100 7 8 9405 अब इसको कैसे लिखेंगे देखो वान biri 100 100,000 10,000 तो तें करोर अब आम सेवन लेक क्यों लिखेंगे क्योंकि 10 लेक की जगहины धी पे गया 0 है हो जी लो को वालूड नहीं होती है तो हम 7 लेक लिखेंगे 10 करोर तो यहां पर देखो 10 करोड 7 lakh आएगा डायेट ना 7 lakh आएगा क्योंकि यहां पर 10 की लेग पर कोई जगे नहीं है 89,000 अब देखो इतना समझा गया अब देखतों कोश्य नंबर 7 पर क्या है अब हमें राइट नंबर नेम्स करनें इंटरनेशनल सिस्टम में पहले हम ने किये इंडियान सिस्टम में हम करेंगा इंटरनेशनल सिस्टम में नोट करिए 1517 151701 821 इसको जल्दी से लिखेंगे हम वन तंस हंडर थाउसनल तेन थाउसनल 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 थाउ है ना एट हंडर्ड ट्वेंटीवन एट हंडर्ड ट्वेंटीवन ओके जल्दी से बी कर लेते हैं बी पे देखो क्या है बी पे देखो क्या है 105 इंस्क्रीन्शोट है ना दोस्तों 201005 ओके अब लिखेंगे इसको कैसे लिखेंगे ए ऐन्राड टॉज़न तेम ताउज़न हंडर तॉजन मिलिएन तो वन हंडर्ड फाइव मिलियन वन अंडर्ड फाइव मिलियन तूहंड़ड वन थाउजन्द तूहंड़ड वन थाउजन्द तूहंड़ड वन थाउजन्द डिर्क्ट फाइब लिखेंगे क्योंकि हंड़ड और टैंस की ब्लेश से कुछ जीए हो है थाउजन्द फाइब ओके दोस्तों आज की लिए इतना ही अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक सब्सक्राइब और बैल आइकन दबालना नहां भूलें अगर आपको कोई भी इसमें अगर कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप मुझे इसमें कमेंट ब ना कर बेजूँगा धन्यवाद